हाँ जी, उम्मीद करता हूँ मेरे सारे भाई अच्छे होंगे और अपने अपनी लाइफ के अंदर मौज काट रहे होंगे। सबसे पहले तो यार मैं आपको सॉरी बोलना चाहूँगा, मैं वीडियो डिलीवर करने में बहुत ज़्यादा डिले हो गया और रीज़न था कि एग्ज़ाम चल रहे थे और इतने टाइम तक आपको धैर्य रखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ऑलराइट, तो बातें काफ़ी ज़्यादा हो चुकी है, टाइम ज़्यादा जा चुका है। हमने पिछले वीडियो में डिस्कस करा था कि हम किस तरीके से कुकीज़ के अंदर टोकन की वैल्यू को स्टोर करते हैं। होप कि आप लोगों ने उस वाले वीडियो को चेकआउट करा है, तभी आपको आज वाली चीज़ समझ में आने वाली है। तो मैं सबसे पहले क्या करूँगा, अपना वी एस कोड ओपन करूँगा। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो एक क्लाइंट है एंड एक सर्वर है। हमने काफ़ी चीज़ें अभी तक कर ली है इस सीरीज़ के अंदर। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, अपने फ्रंट एंड को और अपने बैक एंड को रन करता हूँ। और उसको करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे लिखना पड़ेगा सबसे पहले सी डी एंड क्लाइंट, इस तरीके से। मतलब मैं क्लाइंट पे आ चुका हूँ और मैं क्या करूँगा, यहाँ पे लिखूँगा N P M run dev. तो क्या होगा, मेरा फ्रंट एंड रन हो जाएगा। मैं बेसिकली next.js के अंदर इसका फ्रंट एंड रेडी कर रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद मुझे क्या करना है, उसके बाद मुझे करना ये है कि मैं अपना बैक एंड भी रन करूँगा। तो मैं लिखूँगा सर्वर और मुझे यहाँ पे सिंपल चलना पड़ेगा node mon app dot J S. आप लोग देख सकते हो अपना फ्रंट एंड अपना बैक एंड दोनों यहाँ पे रन हो चुके हैं। अगर मैं आपको ऐप पे लेके चलूँ तो कुछ इस तरीके से हमारी एप्लीकेशन दिखाई दे रही है। आप लोग यहाँ पे क्लियर देख सकते हो। home page अभी है, home page हमने अभी तक कंप्लीट बिल्ड नहीं करा है, लेकिन जो भी करा है वो इस तरीके से आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ठीक है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। उसके बाद में यहाँ पे अबाउट है, ठीक है। सर्विस पे मैं जा सकता हूँ, कॉन्टेक्ट है, और जैसे मैं साइन अप पे क्लिक करता हूँ तो ये वाला फॉर्म अपने पास यहाँ पे ओपन हो जाता है और यहाँ पे मेरे पास एक लॉगिन का फॉर्म भी है। सिंपल सा अकाउंट क्रिएट करता हूँ और जो भी यहाँ पे जो डेटा मैं यहाँ पे टाइप करने वाला हूँ वो डेटा जाएगा अपने MongoDB कंपास पे। तो यहाँ पे यूज़र नाम से मैंने एक डेटाबेस क्रिएट कर रखा है जिसके अंदर एक यूजर्स करके कलेक्शन बनाया हुआ है और इसके अंदर क्या है, इसके अंदर अभी के लिए एक डॉक्यूमेंट इंसर्ट है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। तो एक चीज़ मैं आपको और बता देना चाहता हूँ, आपको मैं लेके चलूँ यहाँ पे तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि इसमें कोई भी कुकी अभी स्टोर नहीं है। अगर मैं आपको यहाँ पे लेके चलूँ इसके अंदर तो लोकल होस्ट है और अभी सेशन स्टोरेज है, तो इस तरीके से यहाँ पे चीज़ें, लेकिन कोई कुकी इसमें स्टोर नहीं है। तो मैं क्या करूँगा, इसको डन कर देता हूँ एक बार। यहाँ पे कुछ डेटा फिल कर देता हूँ। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मैंने कुछ यहाँ पे डेटा फिल करा है। Rahul Yadav user name, email मैंने यहाँ पे टाइप करी है, फ़ोन नंबर और सिंपल सा मैंने पासवर्ड रखा है टेस्ट करके, ठीक है। ओके, अब जैसे मैं यहाँ पे सबमिट वाले बटन पे क्लिक करता हूँ तो क्या होता है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो डेटा प्रॉपर सबमिट हो चुका है, लॉगिन वाले पेज पे यहाँ पे आ चुका है।
अब मैं आपको लेके चलता हूँ यहाँ पर, इस वाले पेज को मैं रिफ्रेश करता हूँ, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पे क्लियर देख सकते हो कि एक यहाँ पे डॉक्यूमेंट और इंसर्ट हो चुका है। पहले एक था, अब दूसरा भी यहाँ पे इंसर्ट हो चुका है। अब मैं इस ईमेल से इसको लॉगिन करके देखता हूँ, तो आपको मैं दिखाऊँ तो आप यहाँ पे देखोगे इसके अंदर अभी क्या है अपने पास, अभी एक ही कुकी स्टोर है, मतलब कुकी कोई स्टोर है ही नहीं अपने पास अभी तक। तो मैं लोकल स्टोर लोकल होस्ट पे चलता हूँ। अब इसके अंदर डेटा प्रॉपरली जा चुका है, सब कुछ सही काम कर रहा है। अपने पास यहाँ पे लॉगिन वाला पेज भी आ चुका है। ये बोल रहा है कि अभी आप लोग लॉगिन कर सकते हो। तो मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ। सबसे पहले आप लोगों को मैं अगेन यहाँ पे दिखाऊँ तो इसमें आ, मैं आपको लेके चलूँगा कुकीज़ पे, और सेम ही चीज़ है जो मैंने आपको पहले दिखाई थी और जो अब दिखा रहा हूँ उसमें कोई भी डिफरेंस नहीं है। यहाँ पे कोई भी अभी तक क्या नहीं हुआ, यहाँ पे कोई नई कुकी ऐड नहीं हुई है, कोई नई वैल्यू इसमें ऐड नहीं करी गई है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। डन करते हैं इसको, ठीक है। एक काम करते हैं, यहाँ पर आके मैं क्या करता हूँ, इसके अंदर सबसे पहले इसमें पेस्ट करता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे पासवर्ड लिखता हूँ मैं सिंपल टेस्ट। और जैसे मैं इसको लॉगिन वाले बटन पे क्लिक करता हूँ तो जैसे मैंने प्रॉपर यहाँ पे लॉगिन करा, home page यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। अब एक काम करते हैं, यहाँ पे चलते हैं और यहाँ पर चलने के बाद में अब आपको मैं लेके चलूँ तो इसमें देखो पहले एक थी, लेकिन अब यहाँ पे दो कुकी इसमें हैं। तो मैं जैसे इसको ओपन करता हूँ, आप लोग यहाँ पे क्लियर देख सकते हो कि एक लोकल होस्ट है और इसमें कुकीज़ करके एक डायरेक्टरी आपको दिखाई दे रही है जिसमें एक यूज़र टोकन करके कुकी ऐड हुई है और इसमें जो टेंट है वो ये है। ये बेसिकली इस टाइम पे क्रिएट करी गई है और ये इस टाइम पे एक्सपायर हो जाएगी, ठीक है। ये सिंपल सा काम था, इतना हमने अभी तक कर लिया है इसके अंदर। I hope आपको इसमें कोई डाउट नहीं होगा। अब आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि अगर यूज़र ने प्रॉपरली लॉगिन कर रखा है, उसके पास अपना टोकन भी है, मतलब कुल मिला के हम बोलना चाहता हूँ यूज़र अगर जेन्युइन है तो उसको किसी एक पेज का एक्सेस दे देंगे जिसके अंदर उसकी डिटेल्स होंगी। जैसे अबाउट वाला पेज हो सकता है, तो उसके अंदर क्या होंगी, यूज़र की डिटेल्स होंगी, ठीक है। उसको वही यूज़र प्रॉपरली विजिट कर सकता है जिसके पास टोकन अवेलेबल है, जिसने प्रॉपरली लॉगिन कर रखा है। मतलब यूज़र Authentication की मैं अभी यहाँ पे बात कर रहा हूँ, तो वो चीज़ हम किस तरीके से कर सकते हैं इसके बारे में हम लोग थोड़ा डिटेल में जानते हैं। तो मैं आपको लेके चलना चाहूँगा सबसे पहले वीएस कोड पे। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो अपने पास एक क्लाइंट है, एक सर्वर है। तो सर्वर को हम लोग सबसे पहले एक्सपेंड करते हैं, जिसके अंदर एक तो अपना ऐप डॉट जेएस है ही, इसके अंदर तो हमने सारी चीज़ें ऑलरेडी कवर कर ही रखी हैं। एक एक लाइन हमने इसके अंदर समझ रखी है कि कौन सी लाइन का क्या मतलब है, कौन सी लाइन क्या काम कर रही है, वो सारी चीज़ें हमने डिस्कस करी हैं इस सीरीज़ के अंदर। आपको एक सिंपल सा यहाँ पे डायरेक्टरी मिलती है रूट करके, इसके अंदर आप लोग जाओ राउटर डॉट जेएस वाली फाइल है, इसको आप लोग यहाँ पे ओपन कर लो। ओपन करने के बाद में यहाँ पे सारी चीज़ें हैं ऑलरेडी। अबाउट वाला इसको कंप्लीटली कट करते हैं, ठीक है। और कट करने के बाद में क्या करते हैं, सबसे नीचे चलते हैं और यहाँ पे इसको मैं पेस्ट कर लेता हूँ। अब ऐसा नहीं है कि मैं इसको ऊपर प्रॉपर यूज़ नहीं कर सकता था, बिल्कुल कर सकता था, लेकिन मैंने इसको नीचे कॉपी इसलिए करा है ताकि आपको एक एक चीज़ समझ में आती रहे। मैं इन चीज़ों को सेपरेट रखना चाहता हूँ, ठीक है, आपको समझ में आनी चाहिए चीज़ें। तो यहाँ पे मैंने अबाउट इस तरीके से यहाँ पे डाल दिया, ठीक है। अब एक काम करते हैं, यहाँ पे अबाउट और जो अपना रिक्वेस्ट और रिस्पॉन्स है इसके बीच में मैं एक मिडल वेयर सेट कर दूंगा, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा, मैं कुछ भी लिख सकता हूँ, मिडल वेयर का नाम यूजर ऑथ करके किस तरीके से मिडल वेयर यहाँ पे डिफाइन कर देता हूँ मैं। और मैं क्या करता हूँ, लिखता हूँ simply const user and auth, इसको मैं यहाँ पे ले लेता हूँ और कुछ इस तरीके से मैं इसको बना देता हूँ एक सिंपल सा फंक्शन। मैं लिख देता हूँ यहाँ पे एसिंक होगा। अब सबसे पहले आपको इसके अंदर क्या करना है, सबसे पहले आपका जो काम होगा वो ये होगा कि जो भी यहाँ पे अपना, अ, इसके अंदर कुकीज़ के अंदर अपना जो टोकन स्टोर हुआ है, जो कुकीज़ है, वो अपने को गेट करनी पड़ेगी। तो वो कैसे कर सकते हो, बहुत ही सिंपल है। मैं कौन सी कुकी की बात कर रहा हूँ, मैंने आपको दिखाई थी, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कुकीज़, इसके अंदर यूजर टोकन है। ये जो यूजर टोकन है इसकी जो वैल्यू वो अपने को चाहिए होगी ना, तो उसी से तो हम लोग पता लगाएंगे कि भाई देखो यूज़र को जो टोकन मिला वो वैलिड है कि नहीं है, है ना, वो चीज़ है। तो मैं क्या करूँगा, उसके लिए मैं सिंपल ऐसा करूँगा, यहाँ पे के अंदर चल के मैं सिंपल लिख देता हूँ सबसे पहले ट्राई ब्लॉक एंड इसी के साथ साथ मैं यहाँ पे कैच ब्लॉक को डिफाइन कर देता हूँ। मुझे स्पेलिंग ठीक लिखनी पड़ेगी कैच की, तो सी ए टी सी एच, ठीक है। और मैं यहाँ पे एरर डिफाइन कर देता हूँ, इसके अंदर जो भी एरर आती है उसको हम लोग कैच कर देंगे और कंसोल के अंदर हम लोग प्रिंट आउट कर देंगे अपनी एरर को। तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ एरर, ठीक है, सिंपल। अब इसके अंदर देखिए सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले उसको अपने को गेट करना है, जो अपनी कुकीज़ है उसको अपने को गेट करना है। तो मैं एक काम करता हूँ सिंपल यहाँ पे कॉन्स्ट टोकन एंड वैल्यू करके एक सिंपल सा वेरिएबल क्रिएट करता हूँ। अगर वो वैल्यू अपने को गेट करनी है तो मैं लिखूंगा सिंपल रिक्वेस्ट डॉट कुकीज़ कुछ इस तरीके से, और इस कुकीज़ के अंदर जो अपना यूजर एंड टोकन है, जो नाम है कुकी का, उसको आप लोग यहाँ पे डिफाइन कर सकते हो। तो मैं टोकन यहाँ पे रख देता हूँ, ठीक है। मेरा काम ये हुआ कि मैं लिखूँगा इफ ब्लॉक के अंदर अगर जो टोकन वैल्यू है, मैं लिखूँगा सिंपल जो टोकन वैल्यू अगर वो मुझे नहीं मिली तो मैं क्या करूँगा, मैं लिखूँगा सिंपली कंसोल डॉट लॉग कुछ इस तरीके से, मतलब टोकन प्रोवाइड नहीं है तो नो नो टोकन प्रोवाइड कुछ भी लिख दो, नो टोकन प्रोवाइड मैं इस तरीके से प्रोवाइडेड लिख देता हूँ, ठीक है। प्रोवाइडेड की स्पेलिंग मुझे ठीक लिखनी पड़ेगी इस तरीके से। ओके, इतना अपना काम हो चुका है। उसके बाद में हम लोग क्या करेंगे, उसके बाद में हम लोग यहाँ पे लिखेंगे वेरीफाई करवाएंगे टोकन को। ये वेरिएबल लिखूंगा वेरी और फाई इस तरीके से, टोकन इक्वल्स टू, जिसके अंदर मैं सबसे पहले जे डब्ल्यू टी, ठीक है, J W T mean JSON web token, ये चीज़ हमने प्रॉपरली इंपोर्ट कर रखी है, आपको पता है। इसको हमने इस पैकेज को हमने प्रॉपरली इंस्टॉल भी कर रखा है, आपको बता भी रखा है ये चीज़ क्या होती है। तो वेरीफाई, इस वेरीफाई के अंदर सबसे पहले आपको जाना है और इसके अंदर आपको सबसे पहले जो आपकी टोकन वैल्यू थी, सेकंड होगा वो अपना सेक्रेट की होगा। सेक्रेट की मैंने ऐसे ही यहाँ पे पास कर रखी है, आपको पता ही है। तो जो सेक्रेट की है अपनी, वो सेक्रेट की आप लोग प्रोसेस डॉट ई एन वी के अंदर रखो, इस कन्फिग डॉट ई एन वी के अंदर आप लोग रख लो। मैंने यहाँ पे इसको रख रखा है, तो मैं इस सेक्रेट की को लूँगा और इस सेक्रेट की को लेने के बाद में मैं क्या करूँगा, मैं ऐसा करूँगा यहाँ पे सेक्रेट अंडरस्कोर और की इस तरीके से पास कर दूंगा। जो अपना अगला स्टेप है वो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। मतलब ये है कि यूज़र के लॉगिन के टाइम पे जो टोकन हम लोग डेटाबेस के अंदर स्टोर करवा रहे हैं वो डेटाबेस के अंदर प्रॉपरली एग्जिस्ट कर रहा है कि नहीं कर रहा है, उसको हम लोग को फाइंड करना है। और फाइंड किस तरीके से करना है उसके बारे में बात करते हैं, लेकिन उससे पहले भी समझते हैं कि कौन से टोकन की यहाँ पे बात हो रही है। तो मैं आपको लेके चलना चाहूँगा सबसे पहले डेटाबेस पे। आप लोग यहाँ पे देखो, यहाँ पे आप लोग क्लियर देखो, जब हमने यहाँ पर करा था साइन अप, अकाउंट क्रिएट करा था, तो ओनली सी पासवर्ड तक का डेटा यहाँ पे क्या हुआ था, ये जो डेटा यहाँ पे इंसर्ट हुआ था, ठीक है। लेकिन जब हमने लॉगिन करा, जब यूजर से लॉगिन करवाया, तो लॉगिन के टाइम पे हमने क्या करवाया, एक टोकन को जनरेट करवा दिया और ये वाला टोकन वही है जो कुकी की वैल्यू है कंटेंट के अंदर, ठीक है। तो इस कुकी की वैल्यू को अपने को चेक करना है डेटाबेस के अंदर, फाइंड करना है कि ये प्रॉपरली एग्जिस्ट कर रही है कि नहीं कर रही है। तो मैं वो चीज़ किस तरीके से करता हूँ, बहुत ही सिंपल है देखो। एंड यहाँ पे लिख दूंगा मैं टोकन यूज़र डेटा, कुछ भी इस तरीके से मैंने डाल दिया, कोई बड़ी चीज़ नहीं है। तो डेटा मैं यहाँ पे पास कर देता हूँ इक्वल्स टू, ठीक है। यहाँ पे मुझे प्रोमिस रिटर्न करेगा ये, तो एसिंक मैंने यहाँ पे यूज़ कर रखा, तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ सिंपली एवेट इस तरीके से। और इस एवेट के अंदर बेसिकली आप इसके आगे डिफाइन करोगे आपका जो कलेक्शन है ना, यूज़र कलेक्शन है। यूज़र कलेक्शन मतलब कौन सा, मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे। तो आप लोग देखो ये वाला यूज़र कलेक्शन बेसिकली स्कीमा वाला, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ, इसके आगे मैं लिखता हूँ सिंपल बात कुछ ऐसी है कि जो भी अपना यूज़र एंड कलेक्शन है, स्पेलिंग ठीक लिखनी है, कलेक्शन वो इस तरीके से ये कलेक्शन, ठीक है। यूज़र कलेक्शन डॉट आप लोग लिख सकते हो सिंपली फाइंड वन, आप लोग यहाँ पे लिख सकते हो फाइंड वन, और इसके अंदर कुछ इस तरीके से आप लोग यहाँ पे लिख सकते हो कि जो भी आपकी अंडरस्कोर आईडी है, आईडी मतलब कौन सी आईडी, आईडी आपको पता ही है, ये अंडरस्कोर आईडी, ठीक है। इसके अंदर बेसिकली हम लोग क्या करेंगे, इसके अंदर जो भी अपना वेरीफाई टोकन है, वेरीफाई टोकन डॉट यूजर, इस तरीके से मैं यहाँ पे टाइप करूँगा यूजर डॉट आईडी। उस आईडी को मैंने इस आईडी के अंदर प्रॉपरली गेट कर लिया और मुझे सिंपल यहाँ पे पास करना है कोमा, ठीक है। सेमी कॉलन नहीं करना आपको, कोमा प्रोवाइड करना है।
अब जो आपका टोकन है उस टोकन के अंदर आप क्या पास करोगे, इस टोकन के अंदर आप लोग पास करोगे आपकी टोकन की वैल्यू। तो जो भी अपनी टोकन की वैल्यू होगी, टोकन की वैल्यू ऑलरेडी अपने पास है, यहाँ पे मैंने प्रॉपरली टोकन की वैल्यू ले रखी है, तो इस टोकन की वैल्यू को मैं टोकन के अंदर पास कर दूंगा। सिंपल ऐसा बोल देंगे इफ अगर ये जो टोकन यूज़र डेटा है ये नहीं मिलता है तो यूज़र नॉट फाउंड है, यही तो हम लोग बोल देंगे सिंपल। तो मैं यहाँ पे बोल दूंगा टोकन एंड यूजर डेटा इस तरीके से डी ए टी ए, ठीक है, सही तरीके से लिखना है कुछ इस तरीके से। तो मैं सिंपल कंसोल डॉट लॉग पास करूँगा और इसके अंदर मैं बोल दूंगा कि यूजर नॉट फाउंड। अपना रिक्वेस्ट डॉट टोकन है, मतलब टोकन है जो अपना डेटाबेस के अंदर है, ठीक है, उसके बराबर हम लोग कर देंगे जो भी टोकन की वैल्यू होगी वो, स्पेलिंग गलत हो रही है तो वैल्यू डॉट जो भी अपना यूजर टोकन यूजर डेटा है, तो मैं लिखूंगा टोकन एंड यूजर डेटा के बराबर करो आप लोग टोकन यूजर डेटा। इसी के साथ साथ हम लोग एक काम और कर देंगे, यहाँ पे चल के सिंपल बोल देंगे रिस्पॉन्स डॉट स्टेटस इस तरीके से, और स्टेटस अगर 401 है तो क्या करो, बेसिकली कुछ ऐसा करो जेसन के अंदर आप लोग यहाँ पे दिखा सकते हो कि कोई एरर है, तो इस एरर के अंदर आप लोग पास कर सकते हो, एरर के अंदर चल के इस तरीके से यहाँ पे डाल सकते हो authentication फेल्ड। ऑलराइट, सो इसका इतना काम यहाँ पे प्रॉपरली हो चुका है और इसके अंदर तो कुछ इतना ही अपने को करना है, ठीक है। अब अपने को क्या करना है, अब अपने को जैसे मैं इस अबाउट वाले पेज को विजिट करने की ट्राई करूँ तो ये बेसिकली क्या होना चाहिए, ये जाना चाहिए अबाउट वाले पेज पे, ये बेसिकली जाना चाहिए कहाँ पर, इस वाले रूट पे जाना चाहिए, इस वाले रूट पे जाना चाहिए। अब इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले मुझे चलना पड़ेगा मेरे फ्रंट एंड पे, मतलब मुझे चलना पड़ेगा क्लाइंट पे। तो मैं एक काम करता हूँ, क्लाइंट को एक्सपेंड करते हैं, ऐप पे चलते हैं, यहाँ पे अबाउट है और इस जो पेज डॉट जेएस वाली फाइल है इसको हम लोग ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, इसको हटा के लिखते हैं इंपोर्ट किया जाए सबसे पहले, तो मैं लिखूँगा इंपोर्ट किया जाए सबसे पहले यूज और इफेक्ट बेसिकली हुक को, ठीक है। और इसके अंदर चल के मैं क्या करूँगा, लिखूँगा यूज इफेक्ट की जो बेसिकली स्निपेट है उसको अपने को लेना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे लिखूँगा यूज और इफेक्ट की जो स्निपेट है इस तरीके से इसको मैं हटा सकता हूँ। यहाँ पे ये जो थर्ड है इसको यहाँ से इस तरीके से हटा हटा सकता हूँ, ठीक है। इसके अंदर सबसे पहले मुझे एक फंक्शन को कॉल कर देना है और उस वाले फंक्शन को मैं बाहर डिफाइन कर लूँगा। तो मैं कुछ भी लिख सकता हूँ, ऐसा कुछ वो ज़रूरी नहीं है। तो मैं लिख देता हूँ सिंपली अबाउट और पेज कुछ इस तरीके से मैंने यहाँ पे एक सिंपल सा आ, बना लिया है अपना फंक्शन और मैं लिखता हूँ सिंपली कॉन्स्ट अबाउट पेज इक्वल्स टू कुछ इस तरीके से, ठीक है। और ये बेसिकली एसिंक्रोनस होगा तो मैं यहाँ पे लिखूँगा एसिंक, ठीक है। इसके अंदर मुझे सबसे पहले आना पड़ेगा और यहाँ पे मैं लिखूँगा बात कुछ ऐसी है, आप लोग यहाँ पे ट्राई एंड कैच ब्लॉक का यूज़ कर लो। इसके अंदर मैं लिखूँगा सबसे पहले ट्राई एंड कैच ब्लॉक और इसके अंदर मैं लिखूँगा बात कुछ ऐसी है कंसोल डॉट लॉग और यहाँ पे आप लोग पास करोगे जो अपनी एरर है वो, तो मैं लिख दूंगा सबसे पहले जो भी अपनी एरर है वो यहाँ पे आप लोग दिखा दो। एक सिंपल सा वेरिएबल लेता हूँ, ट्राई के अंदर मैं लिखता हूँ रिजल्ट कुछ इस तरीके से इक्वल्स टू, आप लोग यहाँ पे लिख सकते हो अवेट, क्योंकि ये बेसिकली प्रॉमिस रिटर्न कर रहा होगा, तो मैं लिखूँगा अवेट और यहाँ पे आप लोग सिंपल फेच मेथड यूज़ कर सकते हो। इस फेच मेथड के अंदर सबसे पहले आपको विजिट करना पड़ेगा इस वाले रूट को, अबाउट को, क्योंकि इसके अंदर ये यूजर ऑथ मिडलवेयर वगैरह ये तभी कॉल होंगे जब हम लोग क्या करेंगे, इस अबाउट वाले रूट को विजिट करेंगे। मतलब हम लोग फ्रंट एंड से रिक्वेस्ट करेंगे बैक एंड पे इस वाले अबाउट रूट पे, इस वाले पॉइंट पे। तो हम किस तरीके से करते हैं, बहुत ही सिंपल है, ये चीज़ मैंने आपको बताई भी है। तो ये चीज़ आपको मिल जाएगी बेसिकली लॉगिन वाले इस पेज डॉट जेएस वाली फाइल को आप लोग ओपन करोगे, इसके अंदर आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, इसको कंप्लीट आप लोग कॉपी कर लो कुछ इस तरीके से। और कॉपी करने के बाद में आपको करना क्या है, आप यहाँ पे इस तरीके से पेस्ट कर दो। बस इस लॉगिन की जगह आपको यहाँ पे डाल देना अबाउट, क्योंकि अबाउट पे आपको विजिट करना है और लोकल होस्ट 8000 है वो, ठीक है। इस तरीके से आप लोग यहाँ पे कर सकते हो। इतना अपना इसमें काम हो चुका है। अब आपको करना क्या है, इसके अंदर इस तरीके से आके सबसे पहले आपको इसमें डालना पड़ेगा मेथड, मेथड डालना पड़ेगा। मेथड आपका हो सकता है सिंपली गेट, तो मैं यहाँ पे गेट कर सकता हूँ, ठीक है, कुछ इस तरीके से, क्योंकि डेटा मुझे गेट करना है। मेथड गेट मैंने कर दिया। इसके बाद मुझे यहाँ पे हेडर्स को प्रोवाइड करना पड़ेगा। अब हेडर्स के अंदर क्या होगा, हेडर्स के अंदर सबसे पहला जो काम होगा वो होगा सिंपली एक्सेप्ट। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा सिंपली एक्सेप्ट, ठीक है। तो मैं डाल देता हूँ एक्सेप्ट और इस एक्सेप्ट के अंदर मैं इस तरीके से चल के लिखता हूँ सिंपल एप्लीकेशन, ठीक है। और स्पेलिंग ठीक लिखनी है, नहीं तो प्रॉब्लम आएगी। एप्लीकेशन और इस तरीके से फॉरवर्ड स्लैश आप लोग जेसन टाइप कर सकते हो, ये आपको लिखना ही लिखना है, ठीक है। ओके, इस तरीके से उसके बाद में आप लोग को लिखना कंटेंट टाइप, तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा ये सेम चीज़ एप्लीकेशन जेसन। तो मैं इसी को कॉपी कर लेता हूँ कम्प्लीटली और कॉपी करने के बाद मैं यहाँ पे इस तरीके से इसको पेस्ट कर देता हूँ। इतना अपना इसमें काम हो चुका है। एक चीज़ इंपॉर्टेंट जो आपको लिखनी लिखनी नहीं तो डेटा प्रॉपर सप्लाई नहीं होगा, आपको लिखना पड़ेगा सिंपली क्रेडेंशियल्स और लिखना पड़ेगा इसमें इंक्लूड। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा सिंपल इंक्लूड कुछ इस तरीके से। यहाँ पे कंडीशन डाल देंगे, हम लोग बोल देंगे इफ़ अगर जो अपना रिजल्ट है, जो रिजल्ट है उसमें जो स्टेटस है, स्टेटस की वैल्यू अगर होती है 401 के, स्टेटस की वैल्यू अगर होती है 401 के, इसका मतलब है कि यूज़र Authentication फेल्ड है। और ये चीज़ हमने बैकएंड के अंदर देख रखी है, आपको मैं दिखाऊं तो आपको मैंने बताया था यहाँ पे आप लोग देख सकते हो 401 अगर होता है तो authentication फेल्ड ये वाली एरर अपने को दिखाई देगी, तो सेम ही चीज़ है। तो इसके अंदर मैं क्या करूँगा, इसके अंदर अगर ऐसा होता है तो मैं काम करना चाहूँगा, मुझे इसको साइन इन पे ही रखना है, मतलब इसको अबाउट वाला है, फिर दूसरा पेज जो भी अपने को दिखाना है वो हम लोग नहीं दिखा सकते हैं, ठीक है। तो वो हम किस तरीके से करेंगे, बहुत ही सिंपल है। आप एक काम करो, सबसे पहले इंपोर्ट करो यूज राउटर को। राउटर को हटा के मैं सिंपल डाल देता हूँ इसके अंदर नेविगेशन कुछ इस तरीके से, ठीक है, नेक्स्ट और नेविगेशन कुछ इस तरीके से। अब एक काम करता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ मैं और इसके अंदर मैं लिखता हूँ कुछ ऐसे कि बात ऐसी है कि जो अपना कॉन्स्ट राउटर करके एक मैं वेरिएबल क्रिएट करता हूँ, जिसमें ये जो अपना यूज राउटर इसको मैं यहाँ पे इसके अंदर कॉल कर लेता हूँ। अब सारी पावर राउटर के अंदर आ चुकी है, तो मैं लिख सकता हूँ ऐसा है तो राउटर डॉट पुश किया जाए, ठीक है। और किसको पुश किया जाए, बेसिकली आप लोग लॉगिन को करोगे ना फिर तो, तो मैं यहाँ पे इस तरीके से लॉगिन को कर दूंगा, ठीक है, इस तरीके से सिंपल सेव करूंगा। अभी के लिए मुझे इतना ही करना है और कुछ मुझे खास नहीं करना है, ठीक है। अब एक काम करते हैं, इसको सेव करते हैं और ऐप को रन करते हैं। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो अपना फ्रंट एंड तो प्रॉपर्ली रन हो चुका है, अपना जो बैक एंड है उसमें एक प्रॉब्लम आ रही है, बोल रहा है रिक्वेस्ट इज नॉट डिफाइंड, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं, इसको हम लोग टैकल करेंगे अभी। और मैं आपको दिखाऊँ तो अपना फ्रंट एंड यहाँ पे प्रॉपरली काम कर रहा है, होम अपना प्रॉपरली काम कर रहा है, अबाउट सब कुछ सही से काम कर रहा है, ठीक है, ओके। लेकिन मैं अबाउट वाले पेज को विजिट कर पा रहा हूँ, इसका मतलब ये है कि मैंने गड़बड़ी कहीं ना कहीं करी अपने बैक एंड में। रिक्वेस्ट इज नॉट डिफाइंड कैसे आ सकता है भाई? तो मैं राउटर पे चलूँगा एक बार, और यहाँ पे मैंने जब मैं चलता हूँ यहाँ पे इस यूज़र ओथ पे, ये मैंने मिडलवेयर यहाँ पे प्रोवाइड करा, तो इस मिडलवेयर ऑल राइट सही है यार, मुझे यहाँ पे इसके अंदर ये तो करना पड़ेगा ना, रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स और नेक्स्ट, ठीक है, ये करना पड़ेगा। और जब ये प्रॉपरली काम कर दे यहाँ तक, तो मुझे नेक्स्ट को कॉल भी तो करना पड़ेगा, आगे वाला काम हो, इसका मतलब ये है, ठीक है। सेव करता हूँ मैं इसको इस बार, और मैंने जैसे इसको सेव करा, अब यहाँ पे रिस्टार्ट हो रहा है। अब आप लोग यहाँ पे देख सकते हो प्रॉपरली यहाँ पे कनेक्टेड लिख के आ चुका है। यहाँ पे हम लोग चलते हैं, मैं जैसे अबाउट वाले पेज को विजिट करने की ट्राई करता हूँ तो आप लोग क्लियर देख सकते हो, मैं कितने भी अबाउट वाले पेज पे हूँ ये मुझे लेके जा रहा है लॉगिन पे। <laughs> कैसा लग रहा है? जितने मैं अबाउट वाले पेज पे जाने की ट्राई करूँ मुझे लॉगिन पे लेके जा रहा है, मतलब बोल रहा है पहले लॉगिन कीजिए उसके बाद में अबाउट वाला पेज शो होगा। आप होम पे जा सकते हो, आप लोग सर्विस पे जा सकते हो, आप लोग कॉन्टेक्ट पे जा सकते हो, लेकिन आप लोग अबाउट पे नहीं जा सकते हो। तो मैं आपको यहाँ पे लेके चलूँ अबाउट पे, तो अब जैसे मैं अबाउट पे क्लिक करता हूँ तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो लॉगिन पेज अगेन आ चुका है। इसका मतलब ये है कि यहाँ पे आ, कोई कुकी स्टोर नहीं है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। तो मैं काम करता हूँ, यहाँ से कुछ डेटा फिल करता हूँ मैं, तो इसी को मैं कम्प्लीटली कॉपी कर लेता हूँ। पासवर्ड तो मैंने सिंपल टेस्ट ही रखा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो मैं इसके अंदर चलता हूँ यहाँ पर और टेस्ट पास करता हूँ, ठीक है, और मैं लॉगिन पे क्लिक करता हूँ। अब जैसे मैंने यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करा, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो home page. क्या अब मैं अबाउट पे जा सकता हूँ? हाँ यार, अब मैं अबाउट पे जा सकता हूँ। आप लोग यहाँ पे ध्यान से देख सकते हो, अब मैं अबाउट पे जा सकता हूँ, ठीक है। यहाँ पे आ, क्या हुआ, यहाँ पे क्या आया, यहाँ पे एक कुकीज़ के अंदर कुकी स्टोर हो चुकी है, जिसके अंदर अपना जो टोकन हम लोग प्रोवाइड करवा रहे थे वो इसके अंदर आ चुका है। तो मैं आपको यहाँ पे लोकल होस्ट को एक्सपेंड करता हूँ, कुकीज़ पे आपको लेके चलता हूँ, यूज़र टोकन पे आप लोग यहाँ पे देखो। अगर मैं इसको रिमूव कर दूँ और फिर मैं डन कर दूँ, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, जैसे मैं इसको रिफ्रेश करूँगा, जैसे मैं इस वाले पेज को रिफ्रेश करूँगा तो मुझे अब रहने देगा ये, देखते हैं, ये मुझे लेके जाएगा सिंपल लॉगिन वाले पेज पे। तो जैसे मैंने इसको रिफ्रेश करा, ये फिर भी अबाउट वाले पेज पे ही है। तो क्या मेरी जो कुकी है वो प्रॉपरली डिलीट नहीं हुई? या आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, पता नहीं इतना टाइम क्यों लिया, लेकिन ये लॉगिन पे अभी लेके अपने को जा चुका है, ठीक है। अब मैं जैसे अबाउट वाले पे क्लिक करूँ, ये अबाउट वाला पेज ओपन नहीं करेगा। कैसा लग रहा है? इस तरीके से हमारा जो काम है वो हो रहा है। अब कल की वीडियो में हम लोग बात करेंगे जो डेटा यहाँ पे है, जो डेटा अपने डेटाबेस के अंदर है, ये वाला डेटा यहाँ पर, ये वाला डेटा, इस डेटा को हम लोग किस तरीके से अपने फ्रंट एंड के अंदर दिखा सकते हैं। अगर यूजर प्रॉपरली ऑथेंटिकेट है तो चाहे कोई सा पेज हो, होम वाला पेज हो, अबाउट वाला पेज हो, कोई सा पेज हो, वहाँ पे हम लोग किस तरीके से इस डेटा को प्रॉपरली दिखा सकते हैं, ये हम लोग बात कर रहे होंगे नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you guys watching this video, bye bye.